जटाटवी गलज्जलप्रवाह पावितस्थले कलेवलम्ब्य लम्बितां भुजङ्गतुङ्गमालिकां टमड्डमड्डमड्डमन्निनादवड्डमर्वयं चकार चण्डताण्डवं तनोतु नः शिव शिवम् शिवम् जटाकटाह सम्भ्रम भ्रमन्निलिम्प निर्झरी।
जय श्री महाकाल। आदेश। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन साधना लेके आया हूं और काफी व्यस्त था जो आप लोगों को साधना नहीं दे पाता था, क्योंकि काम का शेड्यूल बिगड़ चुका था, क्योंकि मैं कामाख्या गया था तो लोड काफी हो गया था। लेकिन अब थोड़ा रिलैक्स फील कर रहा हूं, बैक आ चुका हूं। फिर आप लोगों को एक से एक बेहतरीन और गुप्त साधना दूंगा। और आज जो मैं साधना देने जा रहा हूं ये भी एक गुरुमुखी और गुप्त साधना है, और इतनी गुप्त है ना कि बहुत ही उच्च कोटि की साधना है और मात्र कुछ ही यानी जाप करने से ये सिद्ध हो जाता है मंत्र, क्योंकि ये जो सिद्ध हो जाते हैं शावर मंत्र साधना है, और शावर मंत्र जो है ये गुरुमुखी मंत्र है, तो ये स्वयं में जागृत होते हैं। केवल साधक को कंठस्थ करने की जरूरत होती है और उसके बाद में उनका भोग देना होता है, विधि विधिवत वो जागृत करना होता है, दीप वगैरह जला के, ठीक है। तो उसके बाद में ये मंत्र कार्य करने लगते हैं और पूर्ण रूप से। और हमें क्या है ना, सावर मंत्र क्या है, एक समय पे आके सुस्त हो जाते हैं। सुस्त का मतलब है कि इनके अंदर जो एनर्जी का वास हम जागृत करते हुए जो इनके अंदर एनर्जी स्थापित होती है, तो वो एनर्जी हमारे साल भर के अंदर अंदर, जैसे हमारे होली, दीपावली या तीज त्योहार आते हैं, जैसे नवरात्रि वगैरह, उनमें हमें इन्हें एक्टिव करना पड़ता है। तो ये जो सावर मंत्र होते हैं बहुत ही खतरनाक होते हैं, बहुत ही उग्र होते हैं, क्योंकि ये देसी लैंग्वेज में और शक्तियों को तरह तरह की आन लगानी पड़ती है, तरह तरह का उन्हें कुछ गालियों की आन देनी पड़ती है और ये आनों पे चलती है। तो जो आज मैं आपको साधना देने जा रहा हूं, इसके दो विधान दूंगा, दो नहीं तीन दूंगा। तीन विधान है इस साधना के। और ये साधना बहुत ही उग्र साधना में है, साधनाओं में से एक साधना है। इस साधना से आप सारे वो षटकर्म कर सकते हैं जो आप सोच भी नहीं सकते कि यार एक दिन में साधना करने के बाद ये इतनी पावरफुल साधना है कि सारे काम करते हैं। अगर जिसको प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल करना हो वो हमसे संपर्क करे, हम करा के देंगे। हंड्रेड परसेंट परीक्षित साधना है और गुरुमुखी साधना, ये साधना मुझे एक अपने गुरु भाई से मिली है। यानी कि ये साधना भी हमारी माँ आशु मेहतरानी से ही जो संबंध में है, आशु मेहतरानी के संबंध में है, लेकिन ये साधना आशु मेहतरानी की नहीं है। बता देता हूँ ये साधना किसकी ये साधना है गुरु लाल वैग अघोरी जी की, यानी कि इन्हें कहते हैं गुरु लाल वैग, लेकिन ये रियल में अघोरी हैं। गुरु लाल वैग अघोरी माँ आशु मेहतानी के साथ चलते हैं और ये बहुत ही उग्र हैं। यानी कि आप आशु मेहतानी की साधना करते हैं तो आशु मेहतानी से पहले ये चलते हैं और इनके आशु मेहतानी के सारे कार्य करते हैं। आशु मेहतानी तो बाद में चलती हैं जहां लास्ट काम, लेकिन गुरु लाल वैग जो है बहुत ही प्रचंड और बड़े ही खतरनाक अघोरी। और एक बात बता देता हूं, इनका आपने कहीं नाम नहीं सुना होगा हमारी वीडियो के अलावा। गुरु लाल वैग अघोरी का जिक्र हमारी ही वीडियो में मां आशु मेहतानी की, और ना ही ये साधना आपको कहीं मिलेगी यूट्यूब पे, ना ही किसी ने आज तक जानकारी दी होगी। गुरु लाल वैग कौन है, क्या है, वो भी बता दूंगा। गुरु लाल वैग एक अघोरी है, बहुत ही प्रचंड है, जो मां आशु मेहतानी के साथ चलते हैं। और यूं भी कह सकते हो कि गुरु लाल वैग मां आशु मेहतानी के गुरु हैं। बहुत ही प्रचंड साधना है, इतनी प्रचंड साधना है कि जिसका आप आकलन भी नहीं कर सकते। हमने बोला था आपसे कि हम आशु मेहतानी के विषय में जितनी भी जानकारी निकाल निकाल रहे हैं, यानी जितना गहराई से इनके विषय में शोध कर रहे हैं, इतने ही मतलब एक चमत्कारी जानकारी हमें मिल रही है। तो एक जानकारी निकल के आई गुरु लाल वैग के बारे में, जो कि मैंने इनके विषय में जो जानकारी शोध किया, जानकारी प्राप्त की, तो गुरु लाल वैग एक ऐसी महान हस्ती यानी शक्ति है कि बहुत ही प्रचंड, जैसे हमारे बाबा गंगाराम अघोरी, मनसाराम अघोरी, तो बहुत ही उग्र इनके ही स्वभाव की शक्ति है गुरु लाल वैग अघोरी। इन्हें गुरु लाल वैग बोलते हैं, कुछ लोग गुरु लाल वैग अघोरी बोलते हैं। बहुत ही प्रचंड शक्ति है, सारे षटकर्म कर सकते हो, मारन, उच्चाटन, स्तंभन, विदेशन, वशीकरण, सारे ही ए टू जेड, और बड़े ही परफेक्ट चलते हैं। और इतने परफेक्ट चलते हैं ना कि यूं काम बोलो चुटकियों में काम रेडी, आपका काम करके देंगे। तो इसके तीन विधान है। अगर इसको आप आम दिनों में करते हो तो गुरुवार इनका दिन है, यानी गुरुवार से इन शुरू कर सकते हो, 21 दिन साधना करनी है। प्रतिदिन कम से कम 3 माला जाप करना है। और इन्हें आप नवरात्रि में करते हो तो आपको पांच माला प्रतिदिन जाप करना है नवरात्रि में नौ दिन तक। शाबर मंत्र ज्यादा बड़ा मंत्र नहीं, छोटा सा मंत्र है, और आप साधना फिर ये नौ दिन में संपन्न कर सकते हो। ये अप्रत्यक्ष रूप में साधना है, प्रत्यक्ष नहीं होते हैं, लेकिन आपको अनुभव अपने होने का एहसास तो ये तीसरी माला से ही शुरू कर देंगे कि हाँ वाकई में कोई चीज है। और इतनी उग्र साधना है कि इसमें आसन कीलन जरूरी होता है, और आसन कीलन भी किसका चलता है वो भी हम बताएंगे आपको। इसमें आसन कीलन चलता है हनुमान जी का, बाकी किसी दूसरी देवता का आसन कीलन नहीं काम करता है। बड़े उग्र स्वभाव के अघोरी, लाल बैग, गुरु लाल बैग। तो और इनका एक विधान हो रहा है, ये एक तो नौ दिन में, एक इक्कीस दिन में। और जो साधक इन्हें देखिए, अगर आपको पूर्ण रूप से इनके उग्र बेग में इन्हें सिद्ध करना चाहते हैं तो नवरात्रि या इक्कीस दिन, सबसे स्पेशल तो नवरात्रि। अगर आप इन्हें यानी आएंगे उग्र ही, लेकिन एक हद होती है किसी भी चीज की। अब सौ रुपए आपने कमाए आपकी जेब में सौ रुपए, तो सौ रुपए का ही सामान ले पाओगे, डेढ़ सौ का नहीं ले पाओगे। ठीक उसी प्रकार तो ये जो मैं साधना दे रहा हूं, ये अभी अमावस्या आने वाली है जो कि चार तारीख को है, तीज अमावस्या है। इस रात्रि में भी इसको सिद्ध कर सकते हो। एक रात में गुरु लाल बैग सिद्ध हो जाते हैं, उनको भेंट पूजा दो और जो काम चाहो वो करा सकते हो। लेकिन वशीकरण, मारन, उच्चाटन, स्तंभन, विदेशन सारे काम करते हैं, सारे सट कर्म करते हैं। काम बोलो, भोग दो और काम रेडी, हंड्रेड परसेंट काम होगा। बहुत ही उग्र है और ये सावन मंत्र है, बहुत ही प्रचंड मंत्र है, गुरुमुखी मंत्र है। अब इसे तो कहूंगा ये स्पेशल तो देखिए अभी ना ही अ, अभी नवरात्रि तो अभी जाके मतलब कि आके गई है, तो आम दिनों में कर रहे हैं तो इक्कीस दिन में कर सकते हैं। और जो साधक अमावस्या पे करना चाहता है तो वो अमावस्या पे कर सकता है। अब अमावस्या का विधान क्या है, विधान सभी का एक है, कोई इसमें बदलाव नहीं है। तो विधान बता देता हूं। इसमें जो अमावस्या की रात्रि को ये साधना आप अपने घर पे ही कर सकते हैं, या ज्यादा बेहतर शमशान की व्यवस्था हो जाए वहां कर लें, या फिर किसी जंगल में एकांत में कर लें, कहीं भी कर सकते हो, इसमें कोई बंधन नहीं है। ठीक है, तो इसमें दिशा रहेगी आपकी पूर्व, आसन रहेगा आपका कुशा का या लाल, वस्त्र लाल, दीपक सरसों के तेल का, भोग आपका इसमें जो रहेगा, मीठा चावलों का रहेगा, यानी चावल बना लें, शक्कर और घी डाल दें उसके ऊपर, एक सिरगट रख लें, एक इतर की शीशी और एक पान मीठा। ये तीन चार तरीकों का भोग है इसका। और इसे और भी प्रचंड रूप में लेना चाहते हो तो लास्ट में एक माला से आहुति कर दो, हवन कर दो। हवन सामग्री जौ, गूगल, इलायची, काली मिर्च, काले तिल। और बताओ, इन्हें शराब नहीं चलती है, ना ही सुअर चलता है, ना शराब चलती है। इन दोनों चीजों की इन्हें वचन बंद है। सुअर और शराब नहीं चलता, यानी सुअर का बच्चा और शराब नहीं चलती है, ठीक है। तो अगर ज्यादा प्रचंड रूप में लेना है तो हवन कर दें। एक ही नवरात्रि, सॉरी, अमावस्या की रात्रि को ही एक माला से यानी 108 आहुति कर दें। और आहुति करने के बाद नींबू बलि दे दें, या फिर हो सके तो लाल रंग का मुर्गा दे दें। और भी उग्र करना है तो कुछ ना दें, अपनी इस वाली उंगली का कनकी के बराबर में जो अनामिका उंगली होती है राइट हैंड की, काट के 7 बूंद विलेट आहुति में दे दें। 7 बूंद केवल। शक्ति आपके शरीर से जुड़ जाएगी, यानी खून से जुड़ जाएगी। हलवा दो, 2 बूंद ब्लेड दो, 3 बूंद, और काम कराओ। ऐसी महाप्रचंड। और बाकी ब्लड से जुड़ जाएगी तो जरूरी नहीं है हर बार में ब्लड दें। काम कराओ, मुर्गा दे दो, हलवा दे दो, वो मतलब ये कि चावल, मीठे चावल दे दो, पान दे दो, सिगरेट दे दो, और काम कराते रहो। लेकिन एक बात बताऊंगा, इस साधना को वही साधक करे जो इसे झेल सकता हो। और ये इतने उग्र हैं कि साधक की भी उल्टी गिनती शुरू कर देते हैं। इन्हें अगर आपने काम करा लिया और भोग नहीं दिया तो ये तुम्हारे बारे के न्यारे कर देंगे। कोई इनके अंदर गुंजाइश नहीं है, मतलब ये कि ये जताते भी नहीं है, गलती का एहसास करने का मौका भी नहीं देते। काम हुआ इधर दो, जिस दिन का वादा करोगे उस दिन देना पड़ेगा। तो ये गुरु लाल बेग की साधना है, बड़ी ही उच्च कोटि की। तो ये अमावस्या पे कर सकते हो, एक दिन में, 9 दिन में, या फिर 21 दिन में। आम दिनों में 21 दिन, नवरात्रि में 9 दिन। और वैसे आप अमावस्या को कर सकते हो या फिर पूर्णिमा को भी कर सकते हो। गुरु लाल बेग की साधना है, बड़ी उच्च कोटि की साधना है। विधान इतना सही है, बाकी कुछ नहीं है। जिसको ये साधना करनी है उसी को मंत्र दूंगा, बाकी वो भी सोच समझ के दूंगा, ऐरे गहरे के हाथ में मंत्र नहीं थमाऊंगा।
प्रैक्टिकल हो, जिसको करनी है वो हमसे संपर्क करे, हम करा के देंगे। लेकिन हम पहले उसका परीक्षा देखेंगे कि वो है क्या, बाकी में साधना करने लायक है, क्योंकि ये साधना ऐसी साधना है कि मैं हर किसी को नहीं दे सकता। तो जिसको ये साधना करनी है वो मंत्र तो दूंगा ही नहीं इसका, थोड़ा सा बता देता हूं। ओम नमो आदेश गुरु का, गुरे गुरे गुरु लाल वेग, गुरु लाल वेग, गुरु लाल वेग, गुरु लाल वेग कहां से आया? गुरु लाल वेग नीम के पेड़ से आया। इतना सा बता दे रहा हूं, बहुत आगे को प्रचंड मंत्र है। तो इतना पावरफुल मंत्र है कि आप इसका जो मंत्र की आने सुनेंगे तो कहेंगे क्या। और एक ही रात में सिद्ध होता है, परफेक्ट। एक रात में कहने का मतलब इस सिद्धि से आप सारे कार्य कर सकते हैं, वशीकरण, मारन, उच्चाटन, स्तंभन, यानी सारे षटकर्म हंड्रेड परसेंट। जिसको करनी है हमसे संपर्क कर सकता है, साधना संपन्न करा के देंगे अपने मार्गदर्शन में, यानी गाइडलाइन में। तो ये थी गुरु लाल वेग की साधना, जो कि मैं अमावस्या के लिए दे रहा हूं, चार तारीख को पड़ रही है, ठीक है। तो और जिसको कुशासन या रुद्राक्ष माला या किसी प्रकार की भी संस्कारित माला चाहिए, या बाबा किन्नाराम अघोरी तंत्रनाशक कवच, या माँ आशु मेहतानी तंत्रनाशक कवच, और अघोर लक्ष्मी धन प्राप्ति कवच, ब्रह्मचार्य रक्षावीर कवच, किसी भी प्रकार का आपको इनमें से कोई कवच चाहिए। तंत्रनाशक के मामले में नंबर वन की रैंक पे मां आशु मेहतानी और बाबा किन्नाराम अघोरी तंत्रनाशक कवच, जो कि हंड्रेड परसेंट परीक्षित है। आशु मेहतानी के साथ एक मंत्र दिया जाता है जिसका नौ दिन जाप करना होता है, उसके बाद में झाड़ू मार देती है सारे तंत्र पे, ठीक है। तो कवच के विषय में मैं एक वीडियो एक जिन जिनको मैंने अभी कवच भेजे हैं, घर में ही चार कवच भेजे थे, उनका बहुत ही अच्छा अनुभव रहा है इस कवच के विषय में, उनसे वीडियो बनवाऊंगा और आप लोगों को भेजूंगा, ठीक है। तो जिसको भी जिस प्रकार के यानी कुशासन रुद्राक्ष माला, महाशु मेहतानी तंत्रनाशक कवच, बाबा किन्ना रामागोरी तंत्रनाशक कवच, कुशासन रुद्राक्ष माला या ब्रह्मचारी रक्षावीर कवच, अघोर लक्ष्मी कवच, जिसको किसी प्रकार का और जो भी किसी भी प्रकार का तंत्र का अगर किसी बाधा किसी पे लगी है, तंत्र बाधा हो, तंत्र मंत्र यंत्र, यानी कि किसी पे भूत प्रेत किसी भी प्रकार का मसान वगैरह लगा हो, दुनिया में थक गया हो, वो हमसे संपर्क करे। हर तंत्र की कार्ड हमारे पास उपलब्ध है और गारंटी के साथ काम करके देंगे, ठीक है। तो आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें और भंडारे में जो दान देने वाले बंदे हैं वो दान देना ना भूलें।
नंबर हमारा जो अकाउंट नंबर है वो आपको वीडियो के जो दो वीडियो छोड़ी है उनके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आपसे कहूंगा कि आप जो भी आपसे बन सके सौ, दो सौ, पांच सौ, हजार मदद कीजिए ताकि भंडारा सही से हो सके। धर्म का काम है, योगदान लीजिए। पांच सौ रुपये में कुछ बिगड़ नहीं जाता है, ठीक है। तो जय श्री महाकाल, आदेश।